बोलो जयकारा, बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय। बोल श्री नंगली निवासी भगवान की जय। बोल श्री परमहंस दयाल जी महाराज की जय। सतगुरु प्रेमियों, पिछली वीडियो में हमने देखा कि श्री गुरु महाराज ने किस प्रकार अपने श्री सतगुरु देव की सेवा की और अपनी पूर्ण तपस्या को पूर्ण किया। तो सतगुरु प्रेमियों, आइए आगे शुरू करते हैं श्री गुरु महाराज की दिव्या। श्री गुरु महाराज की लीला को शुरू करने से पहले श्री सतगुरुदेव भगवान नंगली निवासी स्वरूपानंद जी महाराज के पावन चरणों में मेरा दंडवत प्रणाम। जय सच्चिदानंद। मुक्त महापुरुषों की आध्यात्मिक उन्नति का ठीक पता तो केवल परमात्मा ही जानता है, परंतु भूमिका के दृष्टिकोण से उनकी सात श्रेणियां होती है। हिंदू धर्म में इन्हें योगी, साधु, मुनि, ऋषि, महर्षि, महात्मा और ब्रह्म कहते हैं। इस्लाम धर्म में इनको सूफी, अवताद, अब्दाल, गौस, खिजर, कलंदर और कुतुब कहा जाता है। जब कोई भाग्यशाली पुरुष सतगुरु की दया दृष्टि से ब्रह्म दर्शन अथवा आत्म साक्षात्कार कर लेता है तो उसे फिर मोह माया से परिपूर्ण पिंड देश में आने की इच्छा नहीं होती। वह तो सदा उसी मस्ती में सदा मस्त रहना चाहता है। उसके लिए संसार में कोई आकर्षण नहीं रहता। वह सदा ब्रह्मानंद के रसवाद में मगन रहता है। उसे बाह्य संसार का कोई पता नहीं रहता। यहाँ तक कि वह अपने शरीर से भी असंग तथा निर्लेप सा हो जाता है। ऐसी ही अवस्था वाले महापुरुष को मजूज अथवा मस्त कहते हैं। इसके विपरीत कुछ ऐसे महापुरुष होते हैं जिनके जिम्मे विधाता की ओर से जन कल्याण की सेवा लगी होती है। ऐसे सत्पुरुष मन, वाणी और कर्म से अज्ञान अंधकार में भटके हुए संसारी जीवों को सद्मार्ग दर्शाते हैं।
काल के प्रभाव से लुप्त अपने भक्ति मार्ग को फिर उजागर कराने ऐसे महापुरुषों का आगमन होता है। इन्हें सकल ब्रह्मांड का ज्ञान होता है। भूत और भविष्य वर्तमान के ज्ञाता, वीतरागी, तत्वदर्शी, ब्रह्म पद पर पहुँचे हुए ऐसे महापुरुष सालिक कहलाते हैं। श्री महाराज जी भी ऐसे ही ब्रह्मदर्शी और तत्ववेत्ता सालिक महापुरुष थे। जब कुछ समय श्री सतगुरुदेव जी को टेहरी में अपने इष्ट देव भगवान के चरण कमलों में निवास करते हो गया तो एक दिन श्री परमहंस दयाल जी ने आपको फ्रंटियर में टेहरी के आसपास के नगरों और गांवों में जाकर satsang उपदेश करने की आज्ञा दी। जगत उद्धार का भार श्री महाराज जी के कंधों पर डालकर श्री परमहंस दयाल जी निश्चिंत हो गए। विधाता की ओर से जनमानस में ब्रह्म विद्या और नव चेतना के प्रचार प्रसार की जो सेवा उनके जिम्मे लगी थी, उसे अपने जीवन काल में आपने बड़ी सफलतापूर्वक निभाया और अब उसे श्री महाराज जी को सौंप कर वह अपने आप को हल्का महसूस करने लगे। गुरुदेव के आदेशानुसार श्री महाराज जी अज्ञान और मोहफास में जकड़ी मानवता को बंधन मुक्त करने के लिए अपने satsang प्रचार की अनंत यात्रा पर निकल पड़े। जैसे बादल सूखी और मुरझाई हुई खेती पर वर्षा करके उसमें जल रूपी नवजीवन का संचार करते हैं, ठीक इसी प्रकार जन्म जन्मांतर से बिछड़ी हुई आत्माएँ दुखी होकर अपने मालिक को पुकार रही थी। उनकी करुणा पुकार सुनकर रूहों के मालिक उन तक पहुँच गए। श्री महाराज जी ने अपनी करुणा भरी दृष्टि से उन्हें निहार कर और अमृत से मीठे satsang के वचन सुनाकर मोह निंद्रा से जगाया। श्री महाराज जी को लक्की में पधारने की प्रार्थना कुछ प्रेमी भक्तों ने टेहरी में जाकर की। उनके प्रेम व सर्वप्रथम श्री महाराज जी नगर लक्की जिला बन्नू में पहुँचे। गर्मी के दिन थे। लक्की निवासी प्रेमियों ने श्री महाराज जी को एक खुले दालान में, जहाँ केवल चार दीवारी ही बनी थी, वहाँ पर ठहराया। श्री महाराज जी उन दिनों में बहुत साधारण वेश में रहते थे। केवल एक लंबा भगवा चोला पहनते और सिर पर तौलिया उड़ते थे। चरणों में पहनने के लिए जोड़ा जोड़ा नहीं था। इसकी किसे परवाह थी। अपनी शारीरिक आवश्यकताओं से बिल्कुल बेपरवाह होकर आप दिन रात भक्तों के हित चिंतन में मगन रहने लगे। satsang उपदेश की अमर सरिता बहने लगी। guru भक्ति, आत्म विज्ञान और सहज योग के गूढ़ सत्संगों को सुनकर लक्की के प्रेमी अपने आप को धन्य मानने लगे।
आसपास के गांवों से भी प्रेमी जन आकर आपका उपदेश सुनते और शब्द उपदेश धारण करके आपके शिष्य बनने लग गए। वहाँ भी दृश्य एक विलक्षण हुआ। एक दिन गर्मी बहुत ज़्यादा थी, रात के समय काफ़ी बारिश होने लगी। भक्तजन तो अपने घरों में आनंद पूर्वक बैठे थे। इस बात का किसी को विचार न आया कि श्री महाराज जी बाहर विराजमान हैं, तनिक उनका भी पता करना है। माया के पर्दे में सब भूल रहे। बादल गरज रहे थे, बिजली चमक रही थी, मूसलाधार वर्षा हो रही थी। यदि किसी को विचार भी आया तो मन ही मन सोचा कि किसी के घर में चले गए होंगे या कोई सेवादार वहां पहुंच गया होगा। इधर श्री महाराज जी के परम प्यारे भगत श्री हेमराज जी अभी गृहस्थ वेश में लक्की में रहते थे। समय पाकर भगत हेमराज जी श्री चरणों में सर्वस्व अर्पण करके सन्यासी हो गए। स्वामी निजात्मानंद जी के नाम से प्रसिद्ध हुए। इनके दिल में guru चरणों के प्रति सच्चा अनुराग था। यह अपने मन में चिंता कर रहे थे कि पता नहीं इतनी भारी वर्षा में न जाने हुजूर भीगे होंगे या किसी के घर गए होंगे। प्रेम के कारण दिल में एक मीठा मीठा और हल्का हल्का दर्द हुआ। उसी प्रेम वेदना के लिए आप श्री महाराज जी का पता करने के लिए कुछ भक्तों के साथ हाथ में लालटेन लेकर चल दिए। बाजार में पानी ही पानी चल रहा था। वर्षा के कारण थोड़ी सर्दी भी हो गई थी। जब आप उस हवेली में पहुंचे जहां श्री महाराज जी विराजमान थे, तो आपने देखा कि पानी उनके पवित्र आसन से लगभग पाँच पाँच फुट पीछे हटा हुआ है और आसन बिल्कुल सूखा हुआ है। यह अद्भुत दृश्य देखकर आप चकित रह गए। मुख से कुछ कहने न बना। आप दंडवत प्रणाम करके एक और बैठ गए, परंतु मन में पश्चाताप होने लगा कि वह तो स्वयं मालिक है। भगत हेमराज जी अभी इन्हीं विचारों में मगन थे कि श्री महाराज जी ने पूछा, इस समय अंधेरी रात में कैसे आना हुआ? अब भगत जी सोच में पड़ गए कि क्या जवाब दे कि आपको वर्षा से बचाने आए हैं या सूर्य को दीपक दिखाने आए हैं। कई बार दिल के उद्गारों को वाणी द्वारा प्रकट नहीं किया जा सकता। तब उन्होंने प्रार्थना की, श्री महाराज जी, काफ़ी तेज बारिश हो रही थी, हमने सोचा आप खुले मैदान में बैठे हैं, आसन भीग गया होगा, यह विचार लेकर आए हैं कि आपको किसी मकान में ले चले। भगत जी के प्रेम भरे ये वचन सुनकर श्री महाराज जी बोले, भाई यहाँ तो वर्षा नहीं है, यदि वर्षा है तो हम चलते हैं। उस समय का नज़ारा भी देखने योग्य था। प्रेम से विभोर होकर भगत हेमराज जी चरणों में गिर पड़े और बोले, अपनी माया आप ही जाने हुजूर।
और सब जगह तो वर्षा हुई है, यहाँ क्यों नहीं हुई? इसमें क्या भेद है? श्री महाराज जी ने उत्तर दिया, यह वर्षा वाले से पूछो, क्या हमने किसी को रोका है कि यहाँ भारी बारिश न करे? जब वे और सब स्थानों पर वर्षा कर सकता है तो यहाँ भी वर्षा करे, हम तो हर हाल में खुश हैं। श्री सतगुरुदेव जी के मुखारविंद से निकले हुए इन वचनों को हृदय में धारण किए हुए भगत हेमराज जी अपने साथियों समेत श्री चरणों में प्रणाम करके लौट आए। जब इस विलक्षण लीला का सर्व सत्संगियों को पता चला तो श्री महाराज जी ने इस प्रेम चर्चा को और ज़्यादा फैलने से रोक दिया। महापुरुष सदा साधारण भाव में ही रहना पसंद करते हैं, उन्हें अपनी महिमा पसंद नहीं होती। उनके समीप यश अपयश, हानि लाभ और प्रशंसा तथा निंदा एक समान है। उनके लिए स्वयं कोई कर्म नहीं होता, वे तो कर्म से विमुक्त होते हैं। साधारण जीवों के समान उन्हें अपने भरण पोषण की कोई चिंता नहीं होती। सारी कुदरत उनके इशारे पर काम करती है। वे कुदरत के मालिक होते हैं। प्रकृति जन्य सुख दुख से वे अतीत होते हैं। लक्की मरवत और आसपास के क्षेत्रों में satsang प्रचार करने के बाद श्री महाराज जी श्री परमहंस दयाल जी के चरणों में लौट आए। श्री महाराज जी के साथ लक्की मरवत जिला बन्नू से भगत हेमराज जी, जो स्वामी निजात्मानंद जी के नाम से प्रसिद्ध हुए। भगत द्वारा राम जी, जो स्वामी वैरागानंद जी के नाम से प्रसिद्ध हुए। भगत मूलचंद जी, जो स्वामी बेअंतानंद जी के नाम से प्रसिद्ध हुए। भगत सिद्धू राम जी, जो स्वामी हरदेवानंद जी के नाम से प्रसिद्ध हुए। तथा भगत ताराचंद जी, जो स्वामी योग प्रकाशानंद जी के नाम से प्रसिद्ध हुए, वो भी उनके साथ श्री परमहंस दयाल जी के दर्शन करने के लिए टेहरी में आए। इस अद्भुत लीला का वर्णन श्री स्वामी निजात्मानंद जी और स्वामी योग प्रकाशानंद जी ने सुनाया। साथ ही यहाँ यह बात स्मरण रहे कि इन सभी भक्तों ने श्री महाराज जी से नाम उपदेश धारण किया हुआ था। इन सब ने बड़े प्रेम और श्रद्धा भक्ति सहित श्री परमहंस दयाल जी के दर्शन किए और चरणों में दंडवत प्रणाम किया। अपनी मौजवश श्री परमहंस दयाल जी ने प्रेम प्रसंग छेड़ दिया। सभी भक्तों को संबोधित करके वे पूछने लगे, सब लोग बारी बारी यह बताओ कि हम आपके क्या लगते हैं और बाबा स्वरूपानंद जी से आपका क्या नाता है। बड़ी नम्रता पूर्वक उत्तर दिया, बाबा जी हमारे गुरु महाराज हैं और आप हमारे दादा गुरुदेव। उनका उत्तर सुनकर श्री परमहंस दयाल जी काफी ऊंची आवाज से ठीक, बिल्कुल ठीक ऐसा कहते जाते थे। इतने में भक्त द्वारा राम जी अर्थात स्वामी वैरागानंद जी की बारी आई।
इन्होंने जरा जोश में आकर जवाब दिया, बाबा जी हमारे रहबर है और आप हमारे गुरु महाराज। स्वामी वैरागानंद जी के ये वचन सुनकर श्री परमहंस दयाल जी गुस्से में आकर फरमाने लगे, बिल्कुल गलत, यह बात बिल्कुल गलत है। स्वामी स्वरूपानंद जी आपके गुरु महाराज हैं, आपको जो कुछ भी प्राप्त होगा इन्हीं से होगा। आप सौभाग्यशाली हैं जिनको ऐसे सतगुरुदेव मिले हैं। आप भी परमार्थ का काफी कार्य करेंगे। यह शब्द कहकर श्री परमहंस दयाल जी महाराज मौन हो गए। श्री परमहंस दयाल जी नीति निधान और मर्यादा पुरुषोत्तम थे। आपने श्री महाराज जी के इन शिष्यों को यथार्थ शब्द कहकर उनकी गुरु निष्ठा को और भी सुदृढ़ किया। भविष्य में श्री महाराज जी के इन प्रमुख शिष्यों ने आध्यात्मिक जगत में परमार्थ का जो उत्तम कार्य करना था, उसके लिए यह एक प्रकार से आधारशिला रखी गई है। परम संत कबीर जी अपने एक दोहे में इसी सच्चाई को दोहराया है। गुरु गोविंद दोनों खड़े, किसके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंद दिया मिलाए। टेहरी में श्री परमहंस दयाल जी के एक प्रेमी सेवक भगत रामचंद्र जी थे। इन्होंने श्री परमहंस दयाल जी की तन मन धन से सेवा की। आप नगर जट्टा जिला कोहाट फ्रंटियर के रहने वाले थे, परंतु श्री परमहंस दयाल जी की पवित्र सेवा करने के लिए अपनी धर्मपत्नी सहित घर का त्याग करके टेहरी में आए। इन्होंने कोई सांसारिक कार्य व्यवहार नहीं किया था। इनके प्रेम और सेवा से प्रसन्न होकर श्री परमहंस दयाल जी ने इन्हें अटल भक्ति और दृढ़ विश्वास का वरदान दिया। भक्त रामचंद्र जी ने अपना सर्वस्व श्री परमहंस दयाल जी के पावन चरणों में न्यौछावर कर रखा था। इनकी कोई संतान न थी, परंतु इनकी धर्मपत्नी पुत्र चाहती थी। श्री परमहंस दयाल जी ने उन्हें वरदान दिया कि आपके यहाँ पुत्र होगा, उसका नाम कृष्ण रखना। कालांतर में यह वरदान फलीभूत हुआ। भक्त रामचंद्र जी ने संन्यास वेश श्री महाराज जी लिया। श्री महाराज जी ने आपका शुभ नाम स्वामी निज मुक्तानंद जी रखा। कई बार श्री महाराज जी अपने मुखारविंद से इनकी भक्ति की सराहना करते हुए फरमाया करते थे कि स्वामी निज मुक्तानंद जी 24 घंटे में 22 घंटे भजन अभ्यास करते हैं और केवल दो घंटे ही अपनी शारीरिक सेवा में बिताते हैं। आप सतगुरु प्रेम में आंसू बहा करते थे। आपने सतगुरु सेवा में दिन रात एक कर दिया। तो सतगुरु महाराज के पावन चरण कमल में हम दंडवत प्रणाम करते हैं और हम सौभाग्यशाली हैं जो ऐसे मेरे सतगुरुदेव के दर्शन को हमारा ये जीवन मिला। किस्मत अच्छी है जो हमें ऐसे सतगुरुदेव मिले जिनकी एक दीदार से तकदीर बदल जाती है। बोलो जय सच्चिदानंद।